ओम शांती, 18 अक्टूबर 2023 के बाबा के महावाक्य, मीठे बच्चे, देह के संबन्दों में बंधन है, इसले दुख है, देही के संबन्द में रहो, तो अथा सुख मिल जाएगा, एक मात पिता की याद रहेगी, प्रशन, किस नशे में रहो, तो माया पर जीत पाने की हिमत आजाएगी, उतर, नशा रहे की कल्प कल्प, हम बाब की याद से, माया दुश्मन पर विजयी बन, हीरे जैसा बनी है, खुद खुदा हमारा मात पिता है, इसी स्मृति वा नशे से हिमत आजाएगी, हिमत रखने वाले बच्चे विजयी अवश्य बनती हैं, और सदा गोडली सर्विस पर ही ततपर रहती हैं, गीत, तुम्हारे बुलाने को जी चाहता है, ओम शान्ती, देवी देवताओं के पुजारी पारलोकिक मात पिता को याद तो करते ही आई हैं, और भगत भी जानती हैं, हमको भगती का फल देनी मात पिता को आना है जरूर, अब वह मात पिता कोन है, यह तो बिचारे जानते ही नहीं, पुकारते हैं, इससे सिध होता है, उनका संबंद जरूर है, एक होता है लोकिक संबंद, दूसरा होता है पारलोकिक संबंद, लोकिक संबन्ध तो अनेक प्रकार की है काखा, चाचा, मामा, आदी-आदी यह हैं लोकिक बंधन इसले परमपिता परमात्मा को बुलाती है यह तो बच्चों को मालूम है, सत्यों में कोई बंधन नहीं बाप को बुलाती हैं कि हम अभी बंधन में हैं आपके संबंद में आना चाहती हैं भक्तों को याद है हम अनेक प्रकार के बंधनों में हैं देह का सिम्रण होने कारण बंधन बहुत है देही के संबंद से एकी मात पिता याद रहता है लोकिक और पारलोकिक को याद करने में रात दिन का फर्क है यह है जिस्मानी बंधन और वह है रोहानी संबंद जिस्मानी संबंद में सत्योग में रहती हैं क्योंकि वहां सुख का संबंद कहेंगे यहां फिर दुख का बंधन कहेंगे उनको संबंद नहीं कहेंगे इन बातों का आगे पता नहीं था अब समझ गई हो पुकारते जरूर थे हे मात पिता आओ बाप तो जरूर सब को सुख ही देंगे परन्तो बाप क्या सुख देते हैं यह किसको पता नहीं है अभी बाप से संबंध है उनसे सदा सुख मिलता है सुख को संबंध, दुख को बंधन कहेंगे तो बच्चे मात पिता को बुलाते हैं, कि आकर के ऐसी मीठी मीठी बाते सुनाओ, वो इन डायरेक्ट बुलाते हैं, तुम डायरेक्ट बुलाते हो, वह भी याद करते हैं, हे परम पिता परमात्मा, पिता है तो जरूर माता भी होने चाहीं, नहीं तो बाप किरियेट कैसे कर शुबाबा को बच्चे चिठी कैसे लिखेंगे? ऐसे तो वह पढ़ ना सके शुबाबा तो यहां बैठे हैं, इसले लिखते हैं शुबाबा थ्रू ब्रम्मा शुबाबा जरूर कोई तो शरेर धारन करते हैं गाते भी हैं, आत्माए परमात्मा अलग रहे बहुकाल वहें आकर इस शरीर में प्रवेश घ़ती हैं, फिर इनको 84 जन्मों का राज बैट बतलाती हैं, ब्रह्मा की रात ब्रह्मा का दिन गाया हुआ है. पहले है परम पिता परमात्मा रच्ता, ब्रह्मा विश्नु शंकर को रच्ती हैं, बरोबर परम पिता ब्रह्मा की रात को फिर ब्रह्मा का दिन बनाने आती हैं, प्रजा पिता ब्रह्मा का दिन तो प्रजा पिता ब्रह्मा कुमार कुमारियों का भी दिन हुआ, दिन कहा जात है सत्युक्त रेता को रात द्वापर कल्युग को अभी तुम बच्चे आए हो बाप से स्वर्ग का वर्सा लेनी उनके लिए ही गाते हैं तो में माताश्च पिता सखा रूप से हलके रूप में आकर बहलते हैं मुख्यें हैं तीन संबंद बाप टीचर सत्गुरू इनसे ही फाइदा है बाकि काका चाचा मामा आदी संबंदों की कोई बात नहीं तो संपूरन बाप जो है वह आकर बच्चों को संपूरन बनाते हैं सोला कला संपूरन तुम बन रही हो तुम अनुभवी हो दूसरा कोई कैसे जाने जब तक तुम बच्चों के संग में ना आए तब तक वह कैसे समझ सके अब तुम जानते हो भक्ति मार्ग में भी बंधन है याद तब करती हैं जबके रावन रूपी पांच विकारों के बंधन में हैं बाप का नाम ही है लिब्रेटर अंग्रेजी अक्षर बहुत अच्छा है लिब्रेट करते हैं मुनिश्यों को लिब्रेट किया जाता है दुख से माया के बंधन से लिब्रेट करने आते हैं फिर गाइड भी है गीता में भी है मचरों सद्रिश्य सबको वापिस ले जाते हैं तो जरूर विनाश भी होगा यह तो गाया हुआ है ब्रह्मा द्वारा स्थापना शंकर द्वारा विनाश कराते हैं फिर द्वारा ही पालना भी होती है अभी तुम तयार हो रही हो नंबर वार पुरुशार धनुसार देखे बंधन को बुद्धी से तोड़ना है सन्यासी लोग तो घरबार छोड़ भाग जाते है तुम ग्रिस्त वहवार में रहते राज्योग सीखती हो जनक का भी मिसाल है वह फिर जाकर अनू जनक बना बहुत बच्चे कहते हैं जनक मिसल हम अपने राजधानी में रहते ग्यान उठावे अपने घर का तो हर एक राजा है ना मालिक को राजा कहा जाता है बाप है उनकी इस्तरी बच्चे आदी हैं यह हो गई हद की रचना क्रियेट भी करते हैं पालना भी करते हैं बाकि संधार नहीं कर सकते क्योंकि स्रिष्टी को तो वृत्थी को पाना ही है सब पैदा ही करते रहते हैं सिर्फ बेहद का बाप ही आते हैं जो नई रचना रचते हैं और पुरानी का विनाश कराती हैं नई स्रिष्टी की स्थापना और पुरानी का विनाश सोतो ब्रह्मा विश्नु शंकर का रचेईता परमपिता परमात्मा ही करेंगी इन बातों को तुम बच्चे अच्छी रिती समझती हो बातें तो बड़ी सहज हैं नाम ही रखा हुआ है सहज योग वायाद भारत का ज्ञान वा योग नामी ग्रामी है बाप अभी तुम बच्चों को दैवी मत देते हैं जिससे तुम सदैव हर्षित रहेंगी मात पिता से ही नई स्रिष्टी की रचना होती है यह तो सब जानती है हमको खुदा ने पैदा किया अभी तुम समझते हो खुदा कैसे आकर नई स्रिष्टी रश्टी है नई स्रिष्टी एडोप्ट करते हैं मात पिता तो जरूर है बाप है फिर खुद ही इन द्वारा एडो फिर पहले नंबर में सरस्वती को Adopt किया है बाप ने इन में प्रवेश किया है न यह मम्मा तो Adopted है तुमारे ने तो मात पिता है हमारे लिए पती भी हुआ तो पिता भी हुआ प्रवेश कर अपनी युगल भी मुझे बनाया है और बच्चा भी बनाया है यह तो बड़ी रमनीक बाती है जो सम्मुक सुनने की है तुम्हारे में भी नंबरवार समझते है अगर सभी समझते हूं तो फिर समझावे समझा नहीं सकते है तो गोया कुछ नहीं समझा जड़ बीज से ज़ाड कैसे पैदा होता है यह तो कोई भी जट बदला सकता है इस बेहद के जाड का ज्यान जब तक बाप ना आकर समझाई तब तक कोई समझ नहीं सकते तुम जानते हो हम बाप से राजयोग सीख कर वर्सा ले रही हैं यह बुद्धी में होना चैहीं यह डबल संबंध है वहां तो सिंगल संबंध रहता है पारलोकिक बाप को याद नहीं करते वहां वह सब है बंधन तुम जानते हो हम इस समय उस बंधन में भी हैं पिता के संबंध में अब आए हैं उस बंधन से चूटने के लिए आजकल तो कितनी मते हो गई हैं आपस में लड़ते जगड़ते रहते हैं पानी के लिए धर्ती के लिए भी लड़ते रहते हैं यह हमारी हद में है यह तुमारी हद में नहीं है बिल्कुल ही हद में आ गई हैं यह भूल गई हैं कि भारतवासी सत्योग में बेहद के मालिक थे जो मालिक थे वही फिर भूल जाते हैं भूलना भी जरूर है तब ही फिर बाप आकर समझाते हैं इन बातों को अभी तुम जानते हो वहां है बंधन, यहां मात पिता से संबंध है जानते हो हम श्रिमत पर चल अथाह सुख का वर्सा पा रही है बाप कहते हैं मैं तुमको सुख का वर्सा देता हूँ फिर श्राब कोन देते हैं? माया रावन श्राब में हैं दुख, वर्से में तो सुख होता है मनुश्य यह नहीं जानते हैं कि मनुश्य को दुख का वर्सा कोन देते हैं बाप सत्युग स्थापन करती हैं, तो जरूर सुख का ही वर्सा देंगे, बाप को दुख का वर्सा देने वाला थोड़े ही कहेंगे, दुख तो दुश्मन देती हैं. पुरंतु यह बाते कोई समझते नहीं कहां की बात कहां ले गई है कहते हैं लंका लूटी जाती है सोना ले आती है अब सोना कोई सिलोन में नहीं रखा है सोना तो मिलता है खानियों से कहां नदियों से भी मिलता है बच्चे जान गई हैं यह अनादी वॉल्ड ड्रामा है, तुम बच्चों की बुद्धी में नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार बैठा है, जो समझती नहीं, ना समझा सकते तो वह क्या पद पाएंगी, पड़े हुए के आगे भरेड होईंगे, राजारानी प्रजा में फर्क तो है न, जैसे य ममा बाबा जाकर उच पद पाती है, तुम भी पुरुशार्थ कर इतना पढ़ो, जो ममा बाबा के तखत पर बैठो, विजय माला का दाना बनो, टैम्टेशन बहुत दी जाती है, राजयोग है न, तुम राजयोग से राजाई तो प्राप्त कर लो, कम से कम प्रजा तो बनेंगे ही, हमेशा कहा जाता है, फालो फादर, तुम बच्चे हो न, वह है फादर, फिर यह है फादर, यहाँ फिर मदर भी है, नमबर वन फालो कर रही है, तुम हो भाई बेहन, बाप तो एक होना चाहिए, ओ गोड फादर सब कहते हैं, तु सब भाई बेहन हो गई, ओर जास्ति कोई संबंद नहीं, भाई बेहन बस, और उनों का बाप दादा, भाई बेहने तो बहुत हैं, बाप एक है, दादा भी एक है, एक प्रजा पिता ब्रह्मा है, उनसे फिर रचना रची जाती है, तुम बेहन भाई ही पद पाती हो, नमबर वार बाकी जाकर अपने अपने जाड में लटकेंगे, ठिकाना तो है ना, जहां से फिर नमबर वार आती हैं, यहां है जीवन बंद, आत्माएं वहां से पहले पहले सुख में आती हैं, इसले पहले जीवन मुक्त होती हैं, पहले पहले होती हैं स्वर्व में भारत वासियों की जीवन मुति कितनी अच्छी अच्छी बातें बाब सुनाते हैं मेरा तो एक सर्वोत्तम टीचर दूसरा ना कोई कन्याएं कहेंगी मेरा तो एक शिव बाबा कन्याओं को इसमें पूरा अटेंशन देना है इस गवर्मेंट के हो गए तो फिर इश्वरिय सर्विस में लग जा पिर आशुरी सर्विस कैसे कर सकती हरें के करम बंदन अनुसार राय दी जाती है देखा जाता है निकल सकती है वा नहीं अच्छे शुरूड बुद्धी है तो फिर ओन गोर्ली सर्विस ओंली हो जाती है तुम बच्चों की है गोडली सर्विस, निर्विकारी बनाने की सर्विस हम सेना है, गोड हमको माया से युद करना सिखलाते है रावन सबसे जास्ती पुराना दुश्मन है यह सिर्फ तुम ही जानते हो, तुम रावन पर विजय पाकर हीरे जैसा बनेंगी बच्चों को वह हिम्मत, वह नशा रहना चहीं, मनुष्य तो लड़ते रहते हैं सब जगहें देखो, जगडा ही जगडा है, हमारा कोई से जगडा नहीं है बाप कहते हैं मुझे याद करो, तो विक्कर्म विनाश होंगे माया का वार नहीं होगा, फिर वर्षे को याद करो, यह भी किसको सुनाना पड़ी न? बाप का परिचे दे, उनसे बुध्धियोग लगाना है, वह हमारा मात पिता है श्यू बाबा है, तो बताओ, तुमारी माता कुन सी है? यह भी कितनी गुईये बाते हैं, तुम पूछते हो आत्मा का बाप कौन है? वह भी लिख देंगे परमात्मा है, अच्छा माता कहा है? माता भी गर बच्चों को रचेंगे कैसे? तो फिर जगत अंबा तरफ चले जाएंगे अच्छा, जगत अंबा को कैसे रचा? यह भी किसको पता नहीं है? तुम जानते हो, ब्रह्मा की बेटी सरस्वती है वह भी मुख वन्शावली है, रश्टा तो बाप ही है अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात, पिता, बाप, दादा का याद, प्यार, और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप, दादा को याद, प्यार, गुड मॉर्निंग, और नमस्ते जी धाना के लिए मुख्य सार पहला पोईंट, मेरा तो एक सर्वोतम टीचर, दूसरा ना कोई, इसी निश्चे से मात पिता समान पढ़ाई पढ़नी है, पुरुषार्थ में पूरा फॉलो करना है, दूसरा पोईंट, दे के बंधन को बुद्धी से तोड़ना है, दैवी मत परचल सदा हर्शित रहना है, इश्वर ये सेवा करनी है, वर्दान, किनारा करने के बज़ाई, स्वेम को एडचेस्ट करने वाले सहन शीलता के अवतार भव, विस्तार, कई बच्चों में सहन शक्ती की कमी होती है, इसले कोई छोटी सी बात भी होती है, तो चहरा बहुत जल्दी बदल जाता है, फिर घ भबराकर या तो स्थान को बदलने की सोचेंगे, या जिन से तंग होगे उनको बदल देंगे, अपने को नहीं बदलेंगे, लेकिन दूसरों से किनारा कर लेंगे, इसले स्थान अथवा दूसरे को बदलने के बज़ाई, स्वेम को बदल लो, सहन शीलता का अवतार बन जा स्लोगन परमार्थ के आधार से वेहवार को सिद्ध करना यही योगी का लक्षन है अच्छा ओम शानती